यूपियर उत्राखन की खबरों के लिए एबीपी गंगा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दपाई हिंदू नीती में माग महीने का खास महत्व है इसलिए हर साल माग मिला संगम के किनारे पर लगता है जसमें करोणों लोग आस्था की डुप के लगाते हैं इस बार भी माग मिला की तैयारियां शुरू हो गए है लेकिन कोरुणा गाल में सुरक्षित माग मिला संपन कराना सरकार के लिए अगनी परिक्षा की तरह होगा प्रियाग राज में संगम के किनारे माग मेले के लिए जमीन तैयार की जाने लगी है भले ही अभी अगले साल हरे द्वार में होने वाले कुम्ब मेले पर आशंकाओं के बादल बढ़ रहे हैं लेकिन यूपी सरकार ने माग मेले के आयोजन की मंजूरी देती है संगम किनारे फिर लगेगा माग मेला माग मेले की तैयारियों में जुटा परशासा कुरुनकाल में माग मेला बना बड़ी चुनोत कुरुनकाल के बीच भी माग मेले को मंजूरी मिलना कई बड़े सवाल खड़े कर रहा है लेकिन योगी सरकार की मंचा है ये किसी भी कीमत में कलप बासियों का संकल पर खंडित नहीं होना चाहिए इसलिए माग मेले के आयोजन की मन्जूरी मिलते ही प्रियागराज प्रशासन पूरी तरह से तैयारियों में जुट गया है संगम की रेती पर लगने वाले माग मेले का स्वरूप क्या होगा फिल हाल ये तै नहीं है लेकिन मुख्यमंत्री योगी आदितिनाद की मंचा के मुताबिक सरकारी अमले ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी है जमीन के समतली करण का ये काम उसी का हिस्सा है तैयारियां पूरी होते ही संगम के किनारे एक महीने के निकल्प बासियों के लिए शंक्राचार और दूसरे सादूसंत हमेश्वा की तरह इस बार भी महीने भारा गंगा की गोद में रहे का जब तब और पूजा अर्चना कर सकेंगे लेकिन विवस्था कुछ इस तरह की होगी जिससे यहां आने वाली लाकों करूनों की भीर कुरूना संक्रमन से बची रहे इसी वज़ा से मेले के स्वरूप में बदलाव का इससे छूटा किया जाने की तैयरी है चुनोती तो बहुत बड़ी चुनोती है पर इसके पहले भी सरकार ने बहुत बड़ी बड़ी चुनितिया सफलता पुरुवक सफलता हसिल की है उसको निभाया है माग मिला भी सकुषल यहां के अधिकार्योदारा मुख्य सचुव अभी दो दिन पहले ही आके अवलोकन करके गए है तो उस हिसाब से उसका निवारन हो जाएगा और गाइडलाइन के अनुसार इसमें कार्यों हो जाएगा संगम की किनारे तंबूओं का शेहर तो आबाद होगा लेकिन इस बार इसका स्वरूर बहुत जोटा और बदला हुआ होगा कैसा होगा इस बार का माग मिला दरसर एक दिया ही कम होगी तंबूओं की संख्या निजी संस्ताओं के कैम्प नहीं लगेंगे मिल में सैक्टर और शेत्रवल पूरवर्थ रहेगा इसलान घाटों की संख्या डेड़ गुना बढ़ेगी कल्प वासियों और संतों के शिविर में पाबंदियां रहेंगी हर करमचारी का प्रशासन के पास पूरा जेटा होगा सादू और शद्धालू को करना होगा कोविट टेस्ट सेक्टर अस्पताल और आइसलेशन बॉर्ड बनाने होंगे कुरूना को देखते ये इस बार माग बिना धाई हजार बीगे से जादा शेत्रफल में पसाया जाएगा आयोजन की तैयारियों पर पूरा जोर है लेकिन कोरूना काल में जन प्रतिनिधी भी मान रहें हैं कि आयोजन बड़ी चुनोती होगा मेले मेल लापर वही न भरती जाए कोरूना जैसे महामारी से लड़ने के लिए सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करें लोग दूर दूर टेंट लगाएं इसके नियमों का पालन करते हुए ही मेला कर संचानल कराया जाए न आउती होगी और हमें लगता कि वहाँ हास्पिटल भी मनाना पड़ेगा और लोगों को चेकंग भी लगनी चाहिए हो वहाँ पर कि लोग चेक भी कराते रहें और हमें लगता कि गंगा मईया का असिरवाद रहेगा कुछ नहीं होगा इस महामारी से हम लोग लड़ेंगे और जीतेंगे 14 जनवरी से शुरू होगा माग मिरा 11 मार्श महाश्य वरातरी पर होगा समापन मेले में 6 प्रवक इसनान पर्व होंगी मौनिय वावस्या सबसे बड़ा इसनान पर्व होगा महीं सुरक्षा इंतजाम हो और माग मेले में कोविट एस ओपी के उप फॉलो करने के लिए पुलिस ने अभी से कमर कसरी है और उनकी सेहत और बेहतरी से कोई कंपरॉबाइस नहीं किया सकता सुरक्षा के सारे प्रवंद किये जा रहे हैं हर साल लाखों की तादाद में साधू संत और तक्रीब अन्ग पाच करोर से जादा श्रधालू इसमें शुरीकत करते हैं इसमें सब से जदा फुम्र दरास लुगों की तादा उती हैं मांगमिले में कलपवास करने वाले 99 फीस्दी से जश्यादा श्रधालू करोना की महामारी से बचाना सरकार और प्रशासन के लिए किसी बड़ी चुनोती से कम नहीं होगा कैमरा में रोहिश्री वास्तों के साथ मुहम्मद मुहीन एबीपी गंगा प्रयाग राज